नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के अगले एपिसोड में। मैं हूं Pravin Khetan और आज हम चर्चा करने वाले हैं एक ऐसी शानदार ऑप्शन स्ट्रैटेजी की जो बैंक निफ्टी में आपको ज़बरदस्त मुनाफा देनी है। जी हाँ, बैंक निफ्टी में, और वो भी वीकली एक्सपायरी वाली निफ्टी में। इसमें लगभग आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रहता है वो वन इस टू टू का रहता है। आपको लगभग फिफ्टी परसेंट का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल सकता है अगर इस स्ट्रैटेजी को आप सही ढंग से अप्लाई करें तो। काफ़ी टेस्टेड स्ट्रैटेजी है, काफ़ी पॉपुलर स्ट्रैटेजी है, हम लोग काफ़ी टाइम से इसको ट्रेड करते आ रहे हैं और एक्चुअल में ये रिजल्ट आपको बहुत शानदार देती है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जोर तक देखिएगा, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, क्योंकि आधे लोगों को मेरी बातें हजम ही नहीं होती। क्यों? क्योंकि उनको पल्ले ही नहीं पड़ती, जबकि पॉसिबल होता है हर कुछ इस मार्केट में। मैंने एक वीडियो बनाई थी पाँच हज़ार से पैंतालीस लाख कैसे बनाए, वो वीडियो थी, उसका जो कॉन्सेप्ट था आज भी लाखों ट्रेडर उस कॉन्सेप्ट के ऊपर, एक्सपायरी डेट के ऊपर ट्रेडिंग कर रहे हैं। सो बट उस कॉन्सेप्ट को समझने की बजाय आप सिर्फ कैलकुलेशन में रह गए। एनीवेज, तो मैं आपको दोबारा इस चीज़ को रिमाइंडर देता हूं कि आप ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, स्टेप बाय स्टेप जो समझा रहा हूं उसको समझिए गौर से और इम्प्लीमेंट करके देखिए, और फिर मुझे बताइए कि क्या इस स्ट्रैटेजी ने काम किया या नहीं किया। तो आज जो मैं ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज करूंगा वो है m stock. मैंने m stock पे स्विच किया। क्यों स्विच किया? इसका सबसे बड़ा रीजन है M stock is truly zero brokerage broker. कई लोग जीरो बोलते हैं बट जीरो होते नहीं, वो तीन पैसा बीस रुपया चार्ज करते हैं। यहाँ पे आपको वन टाइम अकाउंट्स ओपनिंग के लिए फीस देनी है, that is pricing is nine ninety nine, और इसके अलावा एएमसी नहीं चाहिए तो 999 एएमसी का, यानी कि लगभग दो हज़ार रुपये दे करके आप लाइफ टाइम ब्रोकरेज फ्री हो जाते हैं। अगर आप प्राइसिंग देखेंगे तो there is no charges on delivery, intraday future, ETF, MTF, options, currency, nothing, आपको कुछ नहीं देना है। तो इससे काफी कुछ बचता है यार पॉकेट में। अगर आप ये सोचो कि आपने चार सौ रुपये का प्रॉफिट कमाया और उसमें से सौ रुपये ब्रोकरेज दे दी, तो कैसे काम चलेगा बंधु। इसलिए मेरे को मेरा एसेट बहुत अच्छा लगा, मेरी काफ़ी सेविंग्स हो रही है मेरा एसेट्स के ऊपर में। जो m stock इनका ऐप है मेरा एसेट का, it's just amazing. Company काफ़ी पुरानी है और अगर हम बात करें कंपनी की तो लगभग 117 बिलियन डॉलर्स मैनेज कर रही है। इक्विटी कैपिटल 12 बिलियन डॉलर का है और तकरीबन इनके पास टोटल क्लाइंट्स है चार सौ बयासी बिलियन डॉलर का है। This is just amazing. आप अगर हम बात करते हैं अगर मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी की, तो इनका जो इंटरेस्ट रेट है that is 6.99% which is lowest in the industry. इससे सस्ता कोई नहीं है। They have added around one lakh eighty thousand users in just one year. So they are the fastest growing broker in India right now. So just try this and let me know how it works. तो दोस्तों ये स्ट्रैटेजी हम सीखेंगे m stock पे और हम इसको अप्लाई करेंगे बैंक निफ्टी पे। अगर आप सही टाइम पे एंट्री नहीं करते हैं तो आपका सारा एफर्ट बर्बाद जाता है। देखो, आपको पता है कि ऑप्शंस आर लाइक टमाटो, समय के साथ ऑप्शन सड़ता जाता है और बाद में उस टमाटो को, सड़े हुए टमाटो को फेंक देता है, यानी कि वो अपनी वैल्यू हर रोज खोता जाता है। तो जरूरी ये है कि उस टमाटो को कब खरीदा जाए और कब बेचा जाए ताकि प्रॉफिट बनाया जाए। तो इसलिए टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस स्ट्रैटेजी को राइट टाइम पे अगर आप इंप्लीमेंट करेंगे सही तरीके से तो आपको बहुत अच्छा मुनाफा आएगा। उम्मीद ये है कि आपका वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहेगा, कई बार वन इस टू थ्री का भी मिलेगा आपको, और आपको लगभग 50% रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट यानी कि 50% प्रॉफिट मिलने की पूरी पूरी संभावना है। आप ये कह सकते हैं कि लगभग 90-95% चांसेस हैं कि आपको इतना प्रॉफिट आ जाए अगर सही से इंप्लीमेंट की जाए इस स्ट्रैटेजी को। तो, तो चलिए समझते हैं स्ट्रैटेजी को। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक लॉन्ग स्ट्रैडल बनाया है। बैंक निफ्टी आज की डेट में 42,265 है और हमने 42,200 लिया है। आप 42,300 भी ले सकते हैं, ज़्यादा कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, आपको इंडेक्स का चार्ट खोलना है। तो हम यहाँ पे इंडेक्स का चार्ट खोल लेते हैं। ये हमारा इंडेक्स का चार्ट खुल गया। अब यहाँ पे हमारे पास ट्रू रेंज की फिगर आ रही है, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा ट्रू रेंज का फिगर आ रहा है, A T R, average true range. ना एवरेज ट्रू रेंज क्या होता है, देखिए एवरेज ट्रू रेंज हमारा वोलेटिलिटी को बताता है। जैसे हमारे पास एवरेज के लिए दो तीन मैट्रिक्स है, जैसे मीन, मीडियन, मोड, आप तीन चीजें यूज करते हैं एवरेज के लिए। वैसे ही हमारा वोलेटिलिटी के लिए कि प्राइस कितना ऊपर नीचे जाएगा, हम स्टैंडर्ड डिविएशन, हम वेरिएंस या फिर हम ट्रू रेंज को लेते हैं। सबसे इजी मेथड है to take the true range. हमने यहाँ पे ट्रू रेंज लिया। What is true range? True range होता है हाई लो का डिफरेंस, ठीक है। किसी भी प्राइस में किसी भी दिन प्राइस चार होता है, ओपन, हाई, लो, क्लोज। तो हम जो हाईएस्ट पॉइंट होता है और जो लोएस्ट पॉइंट होता है उसका डिफरेंस लेते हैं, उसको बोलते हैं ट्रू रेंज। और इस ट्रू रेंज का जब हम पिछले 14 दिनों का एवरेज लेते हैं तो हमारे पास 14 दिनों का एटीआर आता है, ठीक है। 14 दिनों का मतलब लगभग तीन हफ्ता, 5 दिन ट्रेडिंग होती है तो ऑलमोस्ट 3 हफ्ता। तो यहाँ पे हमने इसका ट्रू रेंज निकालना है और कौन सा ट्रू रेंज लेना है, वीकली ट्रू रेंज, कि एक हफ्ते में ये कितना ऊपर या नीचे जाएगा। सो एक हफ्ते में तकरीबन ये आ रहा है हमारा 1400 पॉइंट।
राइट। तो 1400 पॉइंट आपका ट्रू रेंज आ रहा है। आप इसको एक्सेल में नोट कर ले। तो मैंने एक्सेल खोली, मैंने यहाँ पे नोट कर लिया एटीआर, एटीआर हमारा आ रहा है 1400 पॉइंट। अब आपको ये देखना है कि जो आपका प्रीमियम है, कॉल प्लस पुट का प्रीमियम, ठीक है, it should be half of the ATR, so that comes to around 700। तो अगर आपका कॉल और पुट का together premium both together is coming to around 700, तो आप इस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं। Now what will be your target? Your target will be 50% of the ATR, that call and put का प्रीमियम, यानी कि प्रीमियम का आधा। So whatever is the premium technically, so target is 50%, so 0.50 into call put का प्रीमियम ऑल टुगेदर, यानी कि साढ़े तीन सौ पॉइंट का आपका टारगेट रहेगा। 700 रुपए आप लगाओगे, साढ़े तीन सौ पॉइंट का आपका टारगेट रहेगा, यानी कि 50% का आपका रिटर्न इसमें आ सकता है। तो कैसे इंप्लीमेंट करेंगे हम देखते हैं कि हमारा कितना अभी चल रहा है। तो हमारा जो प्रीमियम है इसका, हम देखें बैंक निफ्टी का 42,200 का 301 रुपये चल रहा है और बैंक निफ्टी 42,200 कॉल का 419 रुपये चल रहा है। तो दोनों मिला के हमारा सात सौ बी-, सात सौ बीस रुपये का प्रीमियम है। तो हम अगर यहाँ देखें तो हमारा ऑल टुगेदर जो एक्चुअल प्रीमियम आ रहा है which is 720, so this is your actual premium 720 रुपए का। और हमारा कितना होना चाहिए, लगभग 700, तो 20 रुपया सिर्फ ज्यादा। So shall we take the risk? We can take the risk. तो अगर 720 रुपए प्रीमियम इसका और हम ये दोनों एग्जीक्यूट कर देते हैं, बाय कर लेते हैं, तो अपन को पूरा पूरा चांस है कि हमारा प्रॉफिट का जो टारगेट है 350 प्रीमियम का लगभग, वो अपन को मिल जाएगा। यानी कि दोनों के प्रीमियम का सम, यानी कि दोनों के प्रीमियम का सम। सो हम एग्जिट कब करेंगे, जब हमारा प्रीमियम 700, ठीक है, प्लस 350, यानी कि प्रीमियम जब हमारा 1050 दोनों का टुगेदर हो जाएगा, वो टुगेदर, तो हम एग्जिट कर लेंगे। यानी कि कॉल और पुट का दोनों का मिला के अगर 1050 प्रीमियम हमारा आ जाता है तो हम एग्जिट कर लेंगे, ठीक है। अब ये आपको एक्सपायरी से पहले भी आ सकता है, एक्सपायरी के दिन तक भी आ सकता है, बट पूरे पूरे चांसेस हैं कि आपके एक्सपायरी आते आते आपका ये प्रीमियम आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए तो इस स्ट्रैटेजी को हम पिछले एक्सपायरी के आसपास पे हम चेक करते हैं। तो अगर हम ये वॉच लिस्ट लेते हैं, दूसरी वॉच लिस्ट ली है हमने, 20 अप्रैल की एक्सपायरी रखी है, यानी कि आज हमारे जो तारीख है, आज है 18 तारीख, आप नीचे कॉर्नर में देख सकते हैं डेट है, और ये हमारी 20 अप्रैल की है, यानी कि दो दिन के बाद एक्सपायरी होनी है। अगर हमने पिछली डेट पे यानी कि 10 अप्रैल को ये हमने स्ट्रैटेजी बनाई और हम आज 20 अप्रैल को एक्सपायरी हो रही है, तो इस पे हम चेक करते हैं हमें प्रॉफिट आया या नहीं आया। जैसे कि हमने अभी स्ट्रैटेजी बनाई, आज ट्यूसडे है हमारा और 18 तारीख है, सोमवार को भी बना सकते थे, 18 को भी, और हम बना रहे हैं 27 अप्रैल के लिए। ठीक है, तो देखते हैं 27 अप्रैल को क्या होता है, ये काम करती है या नहीं करती है। इस बीच में इन दोनों का सम हमारा 1050 होता है या नहीं होता है बढ़ के। ठीक है, तो अगर पिछली स्ट्रैटेजी पे इसको हम टेस्ट करें, यानी कि पिछली 10 तारीख को हमने ली और 20 तारीख की स्ट्रैटेजी के लिए हम इसको टेस्ट करें, तो आप बैंक निफ्टी का आप चार्ट देखो, इसको खोलते हैं चालीस हज़ार अस्सी वाली का chart and we will see here. ठीक है, तो ये चालीस हज़ार अस्सी वाली है हमारी, इसको अगर रिफ्रेश कर देता हूँ आपकी सुविधा के लिए। चलिए, और हम अगर बात करें तो ये हमारा चार सौ, साढ़े चार सौ था और ये हमारा है साढ़े चौदह सौ। तो साढ़े चौदह सौ में से आप लगभग चार साढ़े चार सौ घटा दो तो लगभग आपका नौ सौ पॉइंट के आसपास का मुनाफा आ रहा है। आपने चार सौ रुपये प्रीमियम दिए ना खरीदते वक्त, और बेचते वक्त आपको साढ़े चौदह सौ मिला, तो तकरीबन साढ़े नौ सौ पॉइंट का आपको यहाँ पे मुनाफा हुआ। अब आप देखो यहाँ पे पुट का चार्ट, ये पुट भी ली होगी आपने, ये नुकसान देगी। तो पुट हमने अगर ग्यारह तारीख को ली, मान लेते हैं अढ़ाई सौ की आपने पुट ली, सॉरी दस तारीख को, और आपने आज की डेट में इसको क्लोज किया तेरह रुपये में, तो तकरीबन ये ढाई सौ रुपये का आपको नुकसान देगी। तो ढाई सौ का नुकसान ये, साढ़े चार सौ का नुकसान दूसरा, आप कैलकुलेट कर लो, तो आपको मिले कितने, रिसीव्ड चौदह सौ पचास। ठीक है, मैं हंड्रेड रुपीज का सब्ट्रैक्ट कर दिया, थोड़ा पेसिमिस्टिक केस ही ले रहे हैं। और आपने पे कितना किया, तो दोनों का मिला करके एक का अढ़ाई सौ पुट का और कॉल का साढ़े चार सौ, तो दोनों मिला करके तकरीबन आपने पे किया सात सौ। आपको प्रॉफिट कितना है, दिस माइनस दिस, तो तकरीबन जो आपको फायदा है साढ़े सात सौ पॉइंट का, यानी कि हंड्रेड परसेंट का रिटर्न आपको यहाँ पे आया। बट मैं आपको क्या बोल रहा हूं टारगेट लेने के लिए, मैं आपको टारगेट लेने के लिए बोल रहा हूं सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी परसेंट का। आने वाले टाइम में मैं यूट्यूब लाइव कर रहा हूं, उन यूट्यूब लाइव को जरूर अटेंड करें। उन यूट्यूब लाइव्स में आपके जितने डाउट्स हैं, ठीक है, उन डाउट को मेरे से पूछे, सवाल आपका जवाब मेरा। दोस्तों इस चार्ट में आप साफ-साफ देख सकते हैं कि अगर ऑर्डिनरी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ जाते हैं, आप छोटे ट्रेडर हैं, मान लो पचहत्तर हज़ार रुपया के आपने ट्रेडिंग करी, बाई किया और छिहत्तर हज़ार का आपने सेल किया, चार सौ रुपये का आपने मुनाफा कमाया, तो इसमें ब्रोकरेज आपकी चालीस रुपये स्ट्रेट ब्रोकरेज जाएगी, साथ में जीएसटी आपका जाएगा आठ रुपये का, अट्ठाईस रुपये यानी कि अड़तालीस रुपये तो आप स्ट्रेट ब्रोकरेज में दे देंगे। इसके अलावा टैक्सेस मिला करके आपको टोटल सेवेंटी फोर रुपीज़ का आपको कॉस्ट आएगा, यानी कि चार सौ के प्रॉफिट में आपने चौहत्तर रुपये दे दिए और अट्ठारह परसेंट का आपको कॉस्ट ही है। वेयर is m stock के साथ बहुत बचा रहा हूँ मैं, अच्छा खासा ब्रोकरेज मेरे को बच रहा है, मेरे जेब में ही जा रहा है। तो मैं किसी ट्रेड पर चार सौ रुपये लगाता तो मैं सिर्फ सत्ताईस रुपये टैक्सेस के दे रहा हूँ। हाँ, आप चौहत्तर रुपये दे रहे हो, मैं सत्ताईस रुपये दे रहा हूँ, यानी कि पचास रुपये एक्स्ट्रा। तो आप सोचो कि यही अमाउंट जब आप बड़ा कर देते हैं तो फिर और ज़्यादा, या आप बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली ट्रेड करते हैं तो आप कितनी ज़्यादा ब्रोकरेज में देते हैं पैसा। So just save yourself. इसके अलावा चार्टिंग बहुत अच्छी है, सॉफ्टवेयर यूज़ करने में बहुत हैंडी है, काफ़ी रिलायबल है, और मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। Just give it a try and use it and let me know how you was the strategy and how is the M stock app. So दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए bye bye, take care.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.